खत्री डेंटल केयर, दांतों का अस्पताल, डॉक्टर अरुण खत्री, डॉक्टर नीलिमा बर्डे खत्री। स्थान परिवर्तन, क्लिनिक अब नए पते पर पहुँच गया है। समय सुबह नौ बजे से रात्रि आठ बजे तक। हमारा नया पता, Khatri dental care, Union Bank of India के बाजू से राय चौराहा, दमोह।
तूफान टीवी के सभी दर्शकों को रवि अग्रवाल का नमस्कार। दीपों के पर्व दीपावली की आपको और आपके परिवार को हार्दिक शुभकामनाएँ। ताजा खबरों के लिए देखते रहिए TOOFAN TV NEWS.
दमोह जिले के देहात थाना अंतर्गत आने वाले देवरान ग्राम में दीपावली के दूसरे दिन हुई तीन हत्याओं का मामला प्रदेश की सुर्खियों में है, जहाँ कई जनप्रतिनिधियों सहित नेताओं ने इस घटना पर गहरा दुख व्यक्त किया है। वहीं अब प्रदेश सरकार पीड़ितों को राहत राशि के साथ अन्य सहायता उपलब्ध करा रही है। प्रदेश के परिवहन एवं राजस्व मंत्री और दमोह जिले के प्रभारी मंत्री गोविंद सिंह राजपूत आज देवरान ग्राम पहुँचे, जहाँ उन्होंने पीड़ित परिवार से मुलाकात की, साथ ही उनको पूरी तरह सहायता देने का आश्वासन दिया। साथ ही पीड़ित परिवार के बच्चों को मुफ्त शिक्षा देने की बात कही। उन्होंने देवरान ग्राम में हुई इस घटना को बहुत ही दुखद बताया। साथ ही पीड़ित परिवार को हर संभव मदद देने का भरोसा दिया। उनके साथ पथरिया के पूर्व विधायक लखन पटेल, दमोह जिला भाजपा अध्यक्ष प्रीतम सिंह लोधी भी पहुँचे थे, जिन्होंने पीड़ित परिवार से मुलाकात कर घटना के संबंध में जानकारी ली। वहीं जिला कलेक्टर एस कृष्ण चैतन्य ने घटना के बाद पीड़ित परिवार को सरकार की ओर से मुहैया कराई जा रही सुविधाओं के बारे में जानकारी दी।
देखिए, कल ही ऐसी घटना घटी और मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान जी का फ़ोन आया कि पूरी आप जाइए और पूरा परिवार के साथ में पूरी सरकार खड़ी है, पूरा प्रशासन खड़ा हुआ है। कल से ही हमारे कलेक्टर, एसपी, कमिश्नर, आईजी सभी लोग पूरी तरीके से आ, जो घटना घटी उस पर नज़र रखी। यही कारण रहा कि घटना के बाद चार अपराधी गिरफ्तार हो चुके हैं और तीन जो फरार बताए जा रहे हैं, तीन भी जल्दी से जल्दी पुलिस बहुत तेज़ी से लगी हुई है, उन्हें गिरफ्तार कर लेगी। आज परिवार के लिए हमने सहायता दी है। पूरे परिवार को करीब आठ से सात, आठ लाख, नौ लाख रुपए करीब हम लोग देंगे। तीन लाख रुपया हमने आज उनके उनके हमारी जो मृत हुई है उनकी पत्नी के हाथ में सौंपे हैं। बच्चों की पढ़ाई पूरी सरकार करवाएगी, बच्चों की पढ़ाई सरकार करवाएगी, पूरा सहयोग करेगी। इनकी जो दिन तेरह की व्यवस्था है वो भी हम लोग सरकार करेंगे। तो सब तरीके से जो घटना घटी वो बहुत ही दुखद है। अब व्यक्तिगत जो निजी कारण रहे उन कारणों से घटना घटी है, वो सब पुलिस ने आपको बता दिया होगा। लेकिन हम लोग चाहते हैं कि विवाद की स्थिति निर्मित ना हो, क्योंकि बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो भड़काते रहते हैं परिवारों के लिए। तो ऐसे में सरकार पूरे तरीके से इस समाज के साथ में है। जिन परिवार के साथ घटना घटी उन घटना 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 वाले परिवार के साथ में सरकार पूरे तरीके से खड़ी हुई है।
बुलडोजर की कार्रवाई को लेकर।
वो मैं बात करता हूँ, सरकार बात।
मंत्री जी दमोह जिले के वो भी यहाँ पे आए हैं, जो राहत राशि एट्रोसिटी एक्ट में इन लोगों की प्रावधान है, जिसमें किसी की मृत्यु होती है तो वो राशि और जो दो घायल हुए हैं उनके परिवार को जो प्रथम किस्त जो मिलता है 25 परसेंट की राशि एफआईआर होने के बाद वो राशि भी ऑलरेडी उपलब्ध कर दी है। चालान जैसे पेश होगी उसके और 50 परसेंट की राशि और फाइनली कोर्ट वर्डिक्ट के बाद जो 25 परसेंट की राशि होती है वो भी उन लोगों को मिल जाएगा। इसके अलावा जो है कल अंत्येष्टि राशि जो है पूरी तरह प्रोवाइड की गई है और संबल में जिनकी पात्रता बनती है उनके हिसाब से ऑलरेडी हम लोगों की केस जो है वो बन चुकी है। आ, अपने यहाँ पे S C S T atrocities act में ये भी प्रावधान है कि जितने भी मृतक व्यक्ति हैं उनके परिजन के लिए पेंशन का प्रावधान है जो डायरेक्ट उनके परिजन आते हैं फैमिली मेंबर्स। तो इसके तहत जो है पाँच हज़ार रुपये की राशि जो है पेंशन की उन लोगों को जो उनकी मृतक परिवार जो है वो उनके वाइफ को मिलती रहेगी। वो भी हम लोगों की केस जो है वो रेडी हो गई है, उनकी मृत्यु प्रमाण पत्र लेके हम लोग जो है वो भी केस जो है दिया जाएगा। उसके अलावा जो उनके परिवार के जितने भी बच्चे हैं उन लोगों की एजुकेशन की जो भी शिक्षा की पूरी जो अपनी सहायता है शासन के द्वारा ही दी जाएगी। और जो भी उन लोगों की अगर रोज़गार की प्रावधान होती है उन लोगों की एजुकेशन के बेसिस पे अगर उनकी मिलती है वो भी हम लोग जो है यहाँ से उपलब्ध कराने की पूरी प्रयास कर रहे हैं। जितनी भी शाहत से शासन से राहत की प्रावधान है वो सभी जो है निर्धारित अवधि में हम लोग जो है पूरी वो अपने परिवार को दिए जाने की पूरी प्रोसेस जो है वो किया जाएगा और कहीं पे कोई ढीले जो है वो नहीं होगा। और ये भी देखा जाएगा कि उन लोगों को और जो शासन के तरफ से लाभ जो मिल सकता है वो पूरी मिल जाए।
सर आज की स्थिति में क्या राशि संबंधित परिवार को मिली है और आगे कितनी राशि?
सर सीएम के आदेश के बाद क्या बुलडोजर की कार्रवाई कब तक होगी?
आठ आठ पच्चीस आठ पच्चीस आठ लाख पच्चीस हज़ार रुपये जो मृतक के लिए है, वो जो है ऑलरेडी हम लोगों ने सैंक्शन करके दे दिया, पीएफएमएस के माध्यम से उनकी खाता में जाएगी। और जो घायल परिवार है दा तो नियमानुसार करेंगे।
सर आ, आरोपियों के खिलाफ बुलडोजर की कार्रवाई कब होगी?
उसमें ये देखा जाएगा कि कहीं पे कोई अतिक्रमण है और अतिक्रमण है तो किस मात्रा में है और उनकी क्या स्थिति है, पूरी हम लोग चेक करेंगे और नियमानुसार जो भी कार्रवाई होगा पूरी करेंगे।